सांप एक ऐसा जीव है जिसका नाम सुनते ही हमारी सरीर काप जाती है यदि यह कहीं हमारे आसपास आ जाये तो वहां से भागने में ही भलाई होती है हमारा सांपों से डरने का सिर्फ एक कारण है इनका जहर यदि इनके अंदर जहर ना हो तो या एक घूमती होई रसी के समान होंगे जब ये इनसान को काटते हैं तो ऐसे हमारे सरीर में कौन सा रियेक्षन होता है जिसकी वज़े से इनसान की मौत हो जाती है चलिए जानते हैं पहले साप अपने भीतरी दातों से जहर उकलता था लेकिन समय के साथ धीरे धीरे परिवर्तन करके उनका जहर आगे की दातों में सिप्ट हो गया जिससे उनको सिकार पकड़ने में आसानी हो गई पहले सापों के दातों से जहर अंदर से निकलता था लेकिन समय के साथ हुई परिवारतन के कारण उनका जहर आगे के दांत में सिप्ट हो गया और आसानी से बाहर निकलने लगा और दूर तक भी जाने लगा मेडिकल में अलग-अलग सापों के जहर को अलग-अलग तरीकों से प्रियोग किया जाने लगा जैसे कुछ सापों के काटने से खून का थक्का जम जाता है तो इन सापों के जहर को मेडिकल में ऐसी जगा प्रियोग किया जाने लगा जहां ऑपरेशन करते समय ज्यादा खून निकलता था